हेलो एवरिवन गुड मॉर्णिंग अलाफ यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है आई होब डूइंगे टोड़ वेर इंट्रेस्टिंग टोविक दिस वीडियो में फर्स्ट हमारा प्रेजेंड टेंस में तो देखो प्रेजेंड टेंस होता गया पहले यह हम देख लेत टेंस का मतलब होता है जो टाइम पीरियड हमारा चलता हुए तो यह टेंस जो है तीन प्रकार का होता है पहला होता है प्रेजेंट पहला क्या हो प्रेजेंट टेंस नेक्स्ट आता है हमारा दूसरा तो दूसरा हमारा आता है पाश टेंस पाश टेंस तीसरा आता है हमारा फ फ्यूचर लो हई 10 हैं प्यूचर पैंज्य फ्यूचर पैंज यह होता टेंस हमारी कितनी प्रकार के लुर्ए यह किसा सुन Inde सभी धर्जेंड को हमुदि में बोलते हैं क्या बोलते हैं वर्तमान काल, पास्ट को बोलते हैं भूत काल, पास्ट टेंज को हम बोलते हैं भूत काल, पास्ट टेंज को हम बोलते हैं भाविश काल, क्या बोलते हैं भाविश काल, फ्यूचर टेंज को हम बोलते हैं भाविश काल, तो जो हमारा प्रेजेंट होता है, तो आज हम present की बात करते हैं तो जो present हमारा है तो present में हम जो helping verbs लगाते हैं वर्ब जो होता है वो दो प्रकार से होती है वर्ब भी हमारे दो टाइब की होती है पहली होती हमारा main verb क्या रटा है main वर्ब होती है में वर्ब होती है में वर्ब वो होती है जो एक्षन करते है जैसे कम गोड यह सारे हमारे क्या में वर्ब हुआ एक्जामपल की तरफ यह सारे हमारी वर्ब है यह में वर्ब है हमारा helping verb क्या आता है helping वर्ब दो प्रकार के होते हैं फर्स है हमारा main verb जो गो कम जो इसमें action होते यह सारे हमारे helping verb होते हैं ठीक तो helping स्वारी यह action वर्भ होते हैं तो helping वर्ब हमारे क्यों से हैं हमारे है इच एम आर वाज वर हैड है विबिन प्रकार के ऐसे ही हमारे हेल्पिंग वर्ब होते हैं तो वर्ब आपने समझ लिया कि में दो प्रकार के होते हैं में वर्ब and helping वर्ब यह हमारे दो प्रकार के थे तो अब देखो जो main word होता है main word और helping werब मिलके ही sentence बनता है जब हम present tense की बात करते हैं यह फूर्ट की बात करें future के बात करें main verb and helping verb मिलके ही हमारा sentence का निर्माड होता है तो अब हम आज हमारा focus है किसमे present tense में तो present tense की मतलब समझ गये हैं कि present tense के मतलब वर्तमान काल है जो वर्तमान में चल रहा है जैसे आप वीडियो देख रहे हैं तो यह वर्तमान है present की बात है प्रेजंट की helping verb जो होती है helping verb होती है helping verb हमारे present की एक होता है is am and are यह है present tense का helping verb indefinite में तो अब देखो अब हमें यह confusion है कि is कहां पे लगाएंगे, am कहां पे लगाएंगे are कहां पे लगाएंगे तो इज, am, are लगाएंगे देखो singular के साथ हम इज लगाएंगे singular के साथ अब पहले हम singular देख लेते हैं singular verb किसे बोलते हैं singular हमारा होता है जैसे he sorry she, he it यह किसी का नाम जैसे राम हो गया यह हमारे क्या है singular है क्या है, singular है इनके साथ हम क्या लगाएंगे इज लगाएंगे इनके साथ हम इज लगाएंगे next आता है plural जैसे दे वी यू यह हमारे क्या है plural है यह है प्लूरल है इनके साथ हम लगाएंगे आर क्या लगाएंगे आर लगाएंगे दे वी यू यह plural नेम दो यह दो से अधिक जो नाम आता है उसे हम plural बोलते हैं और इनके साथ हम आर लगाएंगे एक हमारा बच्टा है आई I के साथ ही हम M लगाते हैं जो M है I के साथ आएगा बाकि किसी के साथ नहीं आएगा चाहे सिंगुलर हो या प्लूरल हो किसी के साथ नहीं आता है सिर्फ I के साथ हम M का यूज करते हैं M ही ऐसी helping word केवल EC के साथ ही दिया गया है तो अब हम कुछ examples करके देख लेते हैं हमारा पहला examples है U-merciful दोस्तों merciful को हम क्या बोलते हैं तो हिंदी में हम बोलते हैं दयालू जो इंसान दया दिखाता है जो दयालू होता है उसको हम बोलते हैं merciful तो ये हमारा क्या है adjective है क्या है? adjective है merciful है तो इसका मर्सी का मतलब दया दयालू को जो होता है ये एक adjective उसकी मतलब capacity को बताता है ठीक तो ये adjective है तो यहाँ पे हम क्या लगाएंगे? इज लगाएंगे यू? ये क्या है? हमारा plural है ना? plural है तो इसका मतलब plural के साथ हमने देखा था कि आर लगाते है plural के साथ आर लगाते है तो यहाँ पे यू? आर लगेगा क्या लगेगा? यू? आ मर्शी फुल तुम दयालू हो हिंदी में बोला जाएगा next sentence है देख दैस फार्चुनेट देख फार्चुनेट का मतलब होता है भाग्य साली क्या होता है? भाग्य साली जो लक्की होता है लक्की का मतलब भी होता है भाग्य साली फार्चुनेट का मतलब भी होता है भाग्य साली तो देख है तो इसका मतलब इस्टबन का मतलब होता है जिद्दी क्या होता है जिद्दी इस्टबन का मतलब होता है जिद्दी इस्टबन का मतलब होता है जिद्दी इस्टबन इस्टबन का मतलब होता है जिद्दी इस्टबन का मतलब होता है जिद्दी इस्टबन का मतलब होता है जिद्दी इस्टबन आप वी का मतलब होता है हम तो हम जिद्धी है नेक्स सेंटेंस है हमारा शी, सी का मतलब होता है वहा देखो सी का मतलब होता है वहा एंड ही का मतलब भी होता है वहा तो अब कन्फ्यूज मत होना ही जो होता है वो लड़के के लिए होता है लड़का के लिए होता है ही जो है लड़का के लिए होता है ही का मतलब होता है वहाँ लड़का के लिए अगर कोई लड़की है क्या है लड़की है तो वहाँ पर भी शी होता है वहाँ के लिए तो शी लगाएंगे हम वहाँ लड़की के लिए ही लगाएंगे हम बहाँ लड़का के लिए एक इसमें कंफ्यूज मत होना इसमें तो शी यह सिंगुलर है कि क्षिंगुलर है कि जब समय के साथ है तो एज लगाते हैं क्या लगाते है इसलिए हम यहां पर इज लगाएंगे She is a fullist Fullist का मतलब होता है मंद बुद्धी या मुर्ख क्या होता है मुर्ख Fullist का मतलब Next sentence है I तो I का मतलब होता है My I का मतलब होता है और I एक ऐसा ही subject है कि इसी के साथ helping verb M लगती है बाकी M किसी के साथ नहीं लगता तो I I-Curious तो देखो Curious को हिंदी में हम बोलते है उत्सुक क्या बोलते है उत्सुक Curious उत्सुक तो I am Curious इसको Curious पढ़ा जाएगे Curious Next sentence हमारा दे दे का मतलब होता है वे यह plural है इसलिए यहां पे R लगेगा तो they are optimistic का मतलब होता है आसावादी I hope वीडियो पसंद आए तो कमेंट में जरूर बताएए वीडियो आपको कैसी लगी है ताकि ऐसी वीडियो आपको प्रवाइड कर दें Thank you for watching my video